Hello दोस्तों, welcome back to knowledge update YouTube channel. दोस्तों आज मैं bataunga आप whatsapp में कॉन्टैक्ट को कैसे हाइड कर सकते हो। जो आपके दोस्त है या आपके गर्लफ्रेंड है उसका चार्ट को कैसे हाइड कर सकते हो। एक हाइड होता है जो आप डायरेक्टली यहाँ पे क्लिक करते हो तो डायरेक्टली यहाँ पे थ्री फुल स्टॉप पे कोई भी हाइड का ऑप्शन अभी तक नहीं आया। लेकिन एक होता है आरसीप। आरसीप अगर करोगे तो कोई भी आपका फ़ोन लेता है, लेने के बाद आरसीप में जाता है तो यहाँ पे देख लेता है आपका चार्ट। तो ये आरसीप करने से कोई फ़ायदा नहीं है। तो आज मैं bataunga बिना आरसीप करके डायरेक्टली चार्ट को कैसे हाइड कर सकते हो। तो ये कैसे होगा, ये मैं कहूँगा बिल्कुल होगा। तो कैसे होगा इसके लिए ध्यान से देखना। तो सबसे पहले आपको इसी खुशी में वीडियो को कर देना है लाइक, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लो। इसके साथ जो बेल है ये ऑल बेल पे दबा दो, और इसके साथ जो कमेंट बॉक्स आएगा तो इसी कमेंट बॉक्स में एक प्यारा सा कमेंट यहाँ पे आप कर दो whatsapp, उसके बाद लिख दो चार्ट, whatsapp chat, उसके बाद लिख दो हाइड। ये एक कमेंट दोस्तों ज़रूर कर देना। उसके बाद दोस्तों करना क्या, जो आपका whatsapp है whatsapp पे आना है। सबसे पहले आपको देखना है कौन सा चार्ट को कौन सा कॉन्टैक्ट को हाइड करना है। तो सबसे पहले मैं प्रीति का कॉन्टैक्ट को हाइड करूंगा, तो इसीलिए प्रीति में क्लिक किया। तो आपको भी जिसका contact hide करना है उसका मैसेज ओपन करना है, उसके बाद उसका प्रोफाइल पे क्लिक करना होगा। प्रोफाइल पे क्लिक कर देने के बाद बिल्कुल नीचे आओगे तो एक ऑप्शन यहाँ पे आएगा चैट लॉक। तो इसी चैट लॉक को आपको यहाँ से ऑन कर देना होगा। ऑन करते ही आपके फिंगरप्रिंट या तो मोबाइल का पैटर्न लॉक से आपको वेरीफाई करना होगा। वेरीफाई करते ही ये चैट लॉक ऑन हो जाएगा। उसके बाद बैक कर दो, फिर बैक करोगे तो यहाँ से देखो प्रीति का चार्ट गायब हो गया, ये चार्ट हाइड हो गया और यहाँ पे आरसीप में भी नहीं है। तो कहा गया, ये देख सकते हो ऊपर से मैं अभी बैक कर लेता हूँ, पूरा whatsapp को क्लियर कर देता हूँ। फिर मेरा whatsapp अगर कोई भी लेगा, लेने के बाद आएगा तो प्रीति का चार्ट ढूंढ नहीं पाएगा, ठीक है। लेकिन मुझे पता है ये चार्ट हाइड किया, और ये हाइड चार्ट को कैसे देखना है, ऊपर से इस तरह से क्लिक करना है, उसके बाद लॉक चार्ट रहेगा तो इसी में क्लिक कर दो। उसके बाद अनलॉक टू कंटिन्यू आपके फिंगरप्रिंट से दे दो। उसके बाद देने के बाद जो भी चार्ट आपने हाइड किया है वो प्रीति यहाँ पे दिखेगा। और इस तरफ से फिर चार्ट को अनहाइड करने के लिए फिर से प्रोफाइल पे क्लिक करके नीचे चार्ट लॉक को ऑफ कर सकते हो, फिर कन्फर्म करके उसके बाद बैक कर दो, फिर से प्रीति का जो चार्ट है यहाँ पे आ गया है। तो ये सेटिंग आपको कैसा लगा, अगर वीडियो पसंद आया और ये सेटिंग पसंद आया तो प्लीज़ उस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना।